Hello all, my name is Prashant Kadukar, I am the founder of Digital Trainee. 5 secret parameter to run successful campaign. कौन से 5 parameter हैं, वो आप ध्यान रखिए और आपका campaign successful कीजे. बहुत सारे assignments अपने किये हैं, बहुत सारे अपने social media के assignments हो, Google AdWords के assignment हो, email marketing के हो, बहुत सारे assignments अपने किये तो है. लेकिन successful campaign के लिए कौन से चीज़े important हैं, ये 5 चीज़े ध्यान रखिए, ये secret parameters है, इतने साल का, 7 येर का experience जो मेरे पास आया, जो experience में आपको share करने वाला हूँ. First parameter जो है, वो है, clarity of business, business understanding. Definitely आप कितना भी अच्छा campaign क्यों न कर लो, लेकिन आपको आपका business ही नहीं मालूम, तो definitely वो campaigns are successful नहीं होगा. तो definitely पहले campaign run करने से पहले आपका business clear कर ले, clear कर ले means आपका business का information detail में ले लीजे, आपका business का USP's, benefit, जो भी information होगी आपकी business की, वो पहले खटक कर लीजे, देन जाके आपका campaign run कीजे. Second parameter आपको successful कर में help करता है आपका campaign, आपका creativity, आप कितना creativity आपके content में डालते हो, आपके images में, आपके videos में डालते हो, आपके headline में, description में, जितनों भी आप campaign कर रहे है, क्लिक करेंगा तहीं आपका ad successful होने वाला है, क्योंकि boring ad बनाएंगे तो आपका campaign successful नहीं होने वाला है, पैसे कटे रहेंगे, reach होते रहेंगा, result नहीं मिलेंगे, creativity, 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 बहुत important है creativity, creativity कैसे बढ़ा है, आपके customer का pain धुनिये कहाँ पर है, आपके customer को fine करें कि cap in हो रहें, for example में बहुत example लेता हो, real estate का example है, कोन खरीद रहे है flat रहे है, आपका business है real estate का कोन खरीद रहे है flat, जो हाज सच में rent पे बंदे जो रहे है, rent पे लोग जो रहे है न वो flat खरीद रहे है, so ऐसा post बनाओ कि don't pay rate, pay EMI and book your dream home, और आपको directly EMI pay करने से वही PMI में convert होंगा, तो मेरा dream home मुझे मिल जाएगा क्या, yes मिल जाएगा, so obviously लोग click करेंगे, तो user के pain समझो और उसको एक अच्छा सा content डालो, एक नहीं आपको content आलो तो emotional content बनाओ, जैसे राम देवाबा बनाते हैं न, कि स्वदेशी, स्वदेशी का नारा, स्वदेशी का नारा ही कि आपको emotionally touch करने की कोशिश करते, man will be man अपने कभी आड देखियोंगी, दिंचक पुजा का आपने देखाऊंगा, तो ये क्या है, ये उन्होंने आड पे उन्हें fun था, उसके आड में emotion था, उस आड में creativity थी, वही आड आज successful होती है, तो आड पे बहुत time waste कीजिए, दो मिनिट में आड नहीं बनेंगे, आपकी जो आपकी assignment बना रहे हो, दो तीन मिनिट में खतम कर रहे हो आड आप, लगाओ, एक गंटा लगाओ आड बनाने में, ऐसी आड बनाओ कि वर्ड की best आड होने चाहिए, इंप्रू करो उस आड में, तब जाके हो campaign successful होंगा, थर्द चीज अब important है, थर्द पैरामिटर इस, राइट ओडियंस को जानी चाहिए अपके आड, भली अपने आड कितना भी creativity बना लिया, लेकिन वो आड रॉंग ओडियंस को जा रही, तो चलेंगा क्या, नहीं चलेंगा definitely, तो आपकी जो आड है, राइट ओडियंस तक जाना important है, तो फेस्बूक में हो, या गूगल में हो, यूटूब में हो, कहां भी भी campaign कर रहे हो, तो आप you can able to select the audience, आप select कर सकते हो audience को, तो definitely क्या करना है आपको, राइट ओडियंस को select करना है, तो आपकी जो creativity है, वो राइट ओडियंस को दिखेंगी, तो आपका campaign successful होंगा, फूर्थ पैरामिटर जो है, आपका keep monitoring of your ads, means what, कि आपका जो ad आपने run कर रहे हो, तो you are to keep monitoring, ऐसा नहीं है कि लागा है और छोड़ दिया, और चल रहा है, दो दिन होगा मैंने देखा ही ने performance दे, जो दो दिन के बाद मैं check कर रहा हो, क्या हुआ result उसका, दो दिन campaign चल रहा है, और दो दिन बाद चेक कर रहा हो, क्या हुआ campaign का result, ऐसे नहीं, you are to keep monitoring, आपका काम हुआ नहीं है, जब campaign run कर दिया, पैसे pay कि आपका काम हुआ नहीं है, आपको keep monitoring करना पड़ेंगा आदे आदे गंटे में या 15-15 मिनिट में एक गंटे में आपको keep monitoring क्या results आ रहे है क्या नहीं आ रहे है you are to keep monitoring your app तो फिर पाचवा आता है तो monitor कर रहे हो तो कुछ problem आएंगे तो improve your ad, improve your audience, improve your all the parameters in your ads पहला था clarity of business, second था आपका creativity, third था आपका right audience, fourth था आपका keep monitoring your ads और fifth था आपका improving your ads, आपको मालूम तो गिर गया है कि track तो क्या आपने क्या हो रहा है लेकिन फिर उस ad में improve भी आपने करना चाहिए, improve नहीं करेंगे तो definitely वो ad monitor करके मतलब नहीं है और तब campaign मना है, कोई भी campaign अपका unsuccessful नहीं होंगा hope you like this video and definitely this point or this parameter will help you for your future journey in the digital marketing thank you very much क्या पार्प्ड़ एड़ देजैंगा क्या में भीज़ एपकार खार्पट कर तो क्या है क्या कर रहा है